अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद वकार हुसैन है और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे अबाउट EXCRETION IN PLANTS. पुरानी वीडियो में हमने पढ़ा था HOMEOSTASIS के बारे में। देखो, पहले हमने पढ़ा ऑस्मो रेगुलेशन के बारे में, ऑस्मो रेगुलेशन होता क्या है, इसका फंक्शन क्या है, और उसके बाद हम पढ़ेंगे आज EXCRETION, यानी कि ये भी HOMEOSTASIS का ही एक बंदा है जो कि इंटरनली समझाता है कि भाई मेंटेन करके रखना है हर चीज़ को। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले ये है कि अगर यार मेरा पढ़ाना अच्छा लगता है तो भी सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना, ठीक है। थैंक यू। तो स्टार्ट करते हैं। तो आज जिसके बारे में हमने पढ़ना है वो है EXCRETION. पेज नंबर 9 पे अवेलेबल है ये, सिंध बोर्ड की बुक पर, क्लास 12, ठीक है। देखो, इसके बारे में आपको पहले भी थोड़ा बहुत नॉलेज होगी कि होता क्या है। देखो, HOMEOSTASIS एक मैकेनिज़्म है इंसान के अंदर भी और लिविंग ऑर्गेनिज्म जितने भी पाए जाते हैं उसमें ये पाया जाता है। उसका काम क्या होता है, इंटरनली इन्वायरमेंट को मेंटेन करना। मेंटेन करने के लिए उसके पास तीन बंदे होते हैं, जिसमें से एक होता है ऑस्मो रेगुलेशन, एक होता है EXCRETION और एक होता है थर्मो रेगुलेशन। ऑस्मो रेगुलेशन के बारे में आई थिंक मुझे तुम्हें बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपने पहले भी पढ़ा है। और रही बात EXCRETION की, तो देखो EXCRETION को आसानी से अगर इसको कॉन्सेप्ट की तरह समझा जाए तो वो सिर्फ ये है कि इसमें लिखा हुआ है कि भाई ये रिमूव करता है मेटाबॉलिक वेस्ट्स को। अब ये मेटाबॉलिक वेस्ट क्या है? देखो, मेटाबॉलिक जो होता है उसका मतलब होता है कुछ बनना और टूटना, यानी मेटाबॉलिक का मतलब ये भी है कि भाई कोई चीज़ हासिल भी हो रही है और कोई चीज़ ज़ाया भी निकल रही है उसमें से, जो कि काम की है ही नहीं। उसको क्या कहते हैं, उसके भी दो नाम हैं। एक होता है कैटाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म का मतलब होता है कोई भी चीज़ जो टूट रही है। गौर से सुन, आ, समझ रहे हो ना कि क्या होता है। एक होती है कैटाबॉलिज्म और एक होती है एनाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म वो होती है यानी कि कोई चीज़ टूटना। फॉर एग्जांपल, अगर हमने कोई भी चीज़ खाई तो वो पहले अंदर जाएगी, फिर टूटेगी, फिर वो मतलब, आ, प्रोवाइड होगी। और एक होता है एनाबॉलिज्म। एनाबॉलिज्म का मतलब होता है जब वो टूट कर फिर उससे क्या बन रहा है। समझ आ रही है बात? ठीक है। दो होते हैं मेटाबॉलिज्म के अंदर, मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिक वेस्ट के अंदर, ठीक है। क्या होते हैं, एक होता है कैटाबॉलिज्म, एक होता है एनाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म का मतलब होता है फॉर एग्जांपल अगर आपने फूड खाया तो वो अंदर जाके टूटेगा, फिर वो प्रोवाइड होगा छोटे छोटे टुकड़ों में या फिर छोटी छोटी मॉलिक्यूल्स के हिस्से में वो प्रोवाइड होगा। फिर उससे जो एनर्जी प्रोड्यूस होगी उसको बोलेंगे एनाबॉलिज्म, क्योंकि वो बन रही है, वो एनाबॉलिज्म हो गई। और इन दोनों को मिला के बोलते हैं मेटाबॉलिज्म, ठीक है। अब होता क्या है कि बॉडी के अंदर, मैंने आपको पहले भी बताया था कि हर चीज़ हद के नज़र में अच्छी लगती है, हद के दायरे में रहेगी तो हर चीज़ अच्छी लगेगी। फॉर एग्जांपल, आपने कोई ऐसी चीज़ खा ली जिसके अंदर सॉल्ट ज़्यादा है, तो आपकी बॉडी को जितनी ज़रूरत है उतना आपकी बॉडी के लिए ठीक है। अगर आपकी बॉडी के लिए ठीक नहीं है तो क्या है, नुकसानदेह है। वो क्या एक्सक्रीट EXCRETION के ज़रिए निकल जाता है। सेम अगर आप ज़्यादा वाटर पी लें तो जितनी वाटर की ज़रूरत है उतना सही है। ये लोग कहते हैं कि भाई पानी जितना पियो उतना ठीक है, लेकिन नहीं है ये सही। अगर आप जितना ज़्यादा पानी पियोगे तो आपके लिए नुकसानदेह है। जितनी आपकी ज़रूरत है उतना पिएँ, वरना आपका इंटरनली हो जाएगा हाइपोटोनिक, सेल फटना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि आपके पास जो है सेल वॉल प्रेजेंस नहीं होती, ठीक है, सेल वॉल नहीं होती आपके पास। सेम टॉक्सिक सब्सटेंसेस, यानी कि आपने कोई ड्रग्स खा ली या फिर कोई भी ऐसी चीज़ ले ली तो वो भी टॉक्सिक है, हद तक अच्छी लगती है। अगर बॉडी के अंदर ज़्यादा देर तक रहे तो वो आपके लिए नुकसानदा है। अगर आप ज़्यादा देर तक एक चीज़ को रखोगे तो आपके लिए नुकसानदा है। ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ जो भी आपकी बॉडी के अंदर है वो नुकसानदा है, और उससे जान छुड़ाने के लिए जो मैकेनिज़्म है वो है EXCRETION. अब अगर एनिमल्स और ह्यूमंस की बात की जाए तो उनके अंदर जब प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड के अंदर कोई भी काम होता है तो फिर प्रोड्यूस होता है नाइट्रोजनस वेस्ट, ठीक है, नाइट्रोजनस मेटाबॉलिक वेस्ट, जो कि बॉडी के लिए ख़तरनाक है, इसको बॉडी में नहीं रख सकते हैं। क्यों क्यों इसमें से पैदा होता है ये? तो देखो प्रोटीन जो होता है उनके पास भी नाइट्रोजन होता है और न्यूक्लिक एसिड में भी नाइट्रोजन पाया जाता है, ठीक है। इस वजह से रिमूवल ऑफ नाइट्रोजनस वेस्ट जो होता है ये निकालना ज़रूरी होता है with the help of excretion. ये हो गया इसका इंट्रो। अब हम चलते हैं प्लांट्स की तरफ। इंट्रो करवाना था तुम्हें EXCRETION का, जो कि ऊपर एक लिखी हुई थी छोटी सी उनकी पैराग्राफ लिखा हुआ था, उसमें टोटली उनकी दरमियानी किस्म की बातें लिखी हुई थी, वो समझ आ गई होंगी तुम लोगों को। आज जो मेनली जो टॉपिक है वो है EXCRETION IN PLANTS, ठीक है। अब इसको पढ़ने से बेहतर है पहले तुम कॉन्सेप्ट को समझ लो। तो हम चलते हैं पहले डायग्राम की तरफ, कॉन्सेप्ट को समझते हैं, फिर दोबारा आते हैं इधर ताकि पढ़ने में आसानी और बात भी आसानी से समझ आए। तो हम एक काम करते हैं, पहले हम डायग्राम की तरफ चलते हैं, ठीक है। यह है वो डायग्राम जिससे हम समझेंगे और कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। पहली चीज़ आपको जो समझने वाली है वो ये पता होनी चाहिए कि जो प्लांट्स होते हैं वो वेस्ट प्रोडक्ट को भी इस्तेमाल कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल ये है कि जब हम ग्लूकोज को तोड़ते हैं किसकी प्रेजेंस में, ऑक्सीजन की, तो प्रोड्यूस क्या होती है, कार्बन डाइऑक्साइड। तुमने देखा होगा जिसको हम सांस लेते हैं फिर अंदर जो वापस बाहर निकलती है हवा, वो होती है कार्बन डाइऑक्साइड। और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं है, तो तभी हम उसे एक्सक्रीट कर देते हैं, हम उसे निकाल देते हैं अपनी बॉडी से। जब हम सांस ले रहे होते हैं उसके दौरान हम कार्बन डाइऑक्साइड को निकाल देते हैं, जो कि हमारे लिए फ़ायदेमंद है ही नहीं, तो हम रखें क्यों। लेकिन प्लांट्स जो होते हैं वो क्या करते हैं कि जब उनके अंदर ये सेम प्रोसेस होता है, जब उनको ग्लूकोज तोड़ा जाता है और उससे जब इन्हें फ़ायदा होता है तो उनमें भी ये कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती है।
अब क्या करते हैं कि वो जो कैटाबॉलिज्म होता है, कैटाबॉलिज्म क्या था, जब ये टूटा, क्या ग्लूकोज जब टूटा उससे क्या बना, जो उन्हें फ़ायदा हुआ, जो वो चीज़ उन्हें मिल गई, उसके दौरान जो वो चीज़ एक और पैदा हुई उससे बोला कार्बन डाइऑक्साइड। तो वो क्या करेंगे, उस कार्बन डाइऑक्साइड को दोबारा से इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे और उससे दोबारा ग्लूकोज बनाना शुरू कर देंगे। फिर समझा देता हूँ, बात समझ नहीं आई तो। देखो, जब हम सांस लेते हैं तो हम जब सांस लेते हैं हम ऑक्सीजन लेते हैं और बाहर छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। ग्लूकोज टूटता है, उसके ज़रिए हमें एनर्जी प्रोड्यूस हो जाती है। ठीक है, समझ आ गया। सेम प्रोसेस यही करते हैं प्लांट्स, लेकिन प्लांट्स जो होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड को ज़ाया नहीं होने देते हैं, अपनी बॉडी में ही रखते हैं। उसका फ़ायदा क्या है कि भाई वो उस कैटाबॉलिज्म से दोबारा एनाबॉलिज्म की तरफ चले जाते हैं और दोबारा से ग्लूकोज को पैदा कर लेते हैं। बस ये फ़र्क है इसमें, ठीक है। ये हो गई इसकी एक EXCRETION, ठीक है। प्लांट्स जो होते हैं उनमें तीन टाइप की EXCRETION पाई जाती है मेनली, बाकी छः होती हैं जिनमें एक लैक्टस होती है, रेजन्स होती है और गम्स होते हैं, वो दूसरी चीज़ है। लेकिन जो मेन है उसमें एक है वाटर, एक है ऑक्सीजन और एक है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। जब ये कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सक्रीट करते हैं इसको बोलते हैं रेस्पिरेशन, ठीक है, यानी कि अपनी बॉडी में से एक्सक्रीट करना क्या, कार्बन डाइऑक्साइड को, उसको बोलते हैं रेस्पिरेशन। और जब ये अपनी बॉडी में से ऑक्सीजन को एक्सक्रीट करते हैं तो उसको बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। ये जो डायग्राम है ये है फोटोसिंथेसिस की, और ये जो डायग्राम है ये है रेस्पिरेशन की, ठीक है। अब फ़र्क क्या है, फॉर एग्जांपल देखो इनमें हो क्या रहा है कि सनलाइट की मदद से और कार्बन डाइऑक्साइड अपने अंदर ले रहे हैं और फिर ऑक्सीजन को बाहर छोड़ रहे हैं, इसको बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। सेम यही प्रोसेस जो है वो हो जाता है उलट, कब, रात में। तभी कहते हैं कि रात में भाई आ, प्लांट्स के पास नहीं जाओ, कहते हैं ना बच्चों को डराते हैं कि इधर भूत है वगैरह, तो वो भूत नहीं होता, वो जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड एक्सक्रीट कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से वो नुकसानदेह है कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये है सारा चक्कर। इसको बोलते हैं, रात के प्रोसेस को बोलते हैं रेस्पिरेशन और सुबह वाले प्रोसेस को बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। आई होप आपको समझ आया होगा, ठीक है। ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का आपको समझ आ गया। कॉन्सेप्ट आपको समझाना था वो आप समझ गए, आई होप मैंने कोशिश की समझाने की। यहाँ पर जो बातें लिखी हैं वो बिल्कुल वही हैं जो अभी हमने कॉन्सेप्ट में समझी हैं। देखो क्या है कि भाई इनकी जो इनके लिए EXCRETION इतना सीरियसली मसला नहीं है प्लांट्स के लिए। क्यों? क्योंकि इनका जो रेट होता है, कौन सा, रेट ऑफ कैटाबॉलिक प्रोसेस इतना ज़्यादा नहीं होता, वो लेस होता है एनिमल से, क्योंकि इनके अंदर ज़्यादा चीज़ें टूटती फूटती नहीं, कॉमन सी बात हो गई, ठीक है।
और अगर इनमें कोई भी कैटाबॉलिज्म हो जाता है, यानी कोई चीज़ टूट भी जाती है, तो उसको दोबारा से रिसाइकिल कर लेते हैं। जिसकी एग्जांपल यहाँ पे बात लिखी हुई है कि भाई green plants do not excrete nitrogenous waste, ठीक है, जो कैटाबॉलिज्म होता है उसको यूज़ कर लेते हैं green plants their anabolic process, यानी कि दोबारा से उसको यूज़ करने के लायक बना लेते हैं। अल्लाह ने इन्हें ये सलाहियत दी है। अब आगे अगर देखा जाए, जो दूसरी बात है वो ये है कि भाई क्यों प्लांट जो हैं इनको इतनी ज़रूरत क्यों नहीं पड़ती है कि भाई ये किसी भी चीज़ को जो टूटी है उसको ज़ाया करें, बल्कि उसे दोबारा बनाने के। उसकी वजह यह है कि प्लांट्स के पास कोई भी ऑर्गन नहीं होता है। जैसे एनिमल्स होते हैं, जैसे हम हैं, ह्यूमन्स हैं, एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं, जितने भी इनके पास ऑर्गन होते हैं, तो इनको ये करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर ये अपने अंदर नाइट्रोजन को रखेंगे तो वो उनके लिए बड़ा नुकसानदेह केस हो जाएगा, लेकिन इनके पास कोई ऑर्गन नहीं होता, तो इस वजह से ये इसको दोबारा से रिसाइकिल कर सकते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। तो जैसा मैंने आपको बताया था कि प्लांट्स के अंदर है जो कॉमनली जो EXCRETION होती है उनमें वाटर आता है, कार्बन डाइऑक्साइड आता है, ऑक्सीजन आता है और आयंस आ जाते हैं कुछ। अब इस पैराग्राफ को पढ़ने से पहले हम दोबारा से एक अच्छा कॉन्सेप्ट लेते हैं ताकि ये बात समझ आए, फिर हम दोबारा इधर आते हैं और फिर इसको पढ़ते हैं ताकि आसानी से बात हमें समझ आ सके। तो चलो ठीक है, अब हम चलते हैं डायग्राम की तरफ। ये एक डायग्राम है और इस डायग्राम की मदद से अब हम जानेंगे कि जो आखिरी टॉपिक है आपका EXCRETION IN PLANTS का, वो इसमें कंप्लीट हो जाएगा। बात क्या है, देखो तीन चीज़ें होती हैं जो कि अभी आपको मैंने बताई थी जो प्लांट एक्सक्रीट करता है, जिनमें एक होता है वाटर, एक होता है ऑक्सीजन और एक होता है कार्बन डाइऑक्साइड। ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में मैंने अभी आपको समझा दिया कि क्या होता है, इसका निकलने का चक्कर क्या है और कैसे मतलब इसमें होता है। नाइट्रोजनस वेस्ट जो होता है वो एक्सक्रीट नहीं कर पाता प्लांट, उसको ज़रूरत पड़ती है तो उसे दोबारा से कैटाबॉलिक को एनाबॉलिक में चेंज कर देता है वगैरह वगैरह। And the last one is कि भाई वाटर और साथ में उसके आयंस। तो पहले हम आयंस के बारे में समझ लेते हैं। देखो होता ये है कि जब प्लांट मरने वाला होता है, समझ रहे हो, यानी कि एक एज होती है ना, जाहिर सी बात है वो भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है। जब प्लांट की उम्र हो जाती है ना, तो उसके अंदर के जो सेल होते हैं, उसकी बॉडी के जो सेल होते हैं प्लांट के, वो मर जाते हैं। तो जो आयंस होते हैं ना, एक्स्ट्रा आयंस जो होते हैं, वो उन सेलों के साथ जाके मिल जाते हैं जो कि मर गए। फॉर एग्जांपल मैं दोबारा समझाता हूँ, समझ नहीं आया तो।
देखो, ये जो जगह है, बीच वाली जगह, इसको बोलते हैं जाइलम, ठीक है, जिसमें से वाटर और मिनरल्स बॉडी को प्रोवाइड किए जाते हैं। ये एक डंडी समझ लो बीच वाली, जो कि पूरे दरख्त को या फिर पूरे पौधे को लेके खड़ी हुई है। इसका ताकतवर रहना बहुत ज़रूरी है, इसका मजबूत रहना भी बहुत ज़रूरी है, वरना ये अगर कमज़ोर हो जाए तो ये टूट जाएगी और सारे प्लांट्स जो हैं ऐसे ही गिर गिर के ख़त्म हो जाएंगे। होता क्या है कि भाई बीज के जो जाइलम की जो सेल होते हैं, फॉर एग्जांपल अगर ये डेड हो गए, अगर ये मर गए, हाल ख़राब हो गया, तो जो आयंस थे ना वो आके इसके सेलों में मिल जाएंगे, डेड सेल में, और उसको दोबारा ज़िंदा कर देंगे, उसको दोबारा ताकतवर कर देंगे। जो कि जाइलम के सेलों में मिलते हैं उस जगह के सेलों को बोला जाता है हार्टवुड कहा जाता है। हार्टवुड के जो सेल होते हैं उसको बोला जाता है जाइलम के सेल। और एक होता है बाहर की कवरिंग, आ रही बात समझ? एक तो होता है बीच का हिस्सा जो कि जाइलम है, और उसकी जो बात की गई है वो है हार्टवुड सेल होते हैं जो जाइलम में लगे हुए होते हैं, जिसके अंदर वो दोबारा आयंस जाके मिल जाते हैं और जाइलम जो है दोबारा से मजबूत हो जाता है बीच का। और एक होता है आउटर, बाहर की जगह, उसको बोलते हैं बर्क, जो कि आउटर लेयर है। उसके भी अगर सेल मर जाते हैं तो आयंस जो होते हैं इसमें आके इसको प्रोवाइड हो जाते हैं और फिर दोबारा से ये दोबारा से इस हाल में आ जाता है कि भाई ये टूटेगा नहीं या फिर मुड़ेगा नहीं या फिर इसके सेल जो हैं बिल्कुल डेड नहीं हो जाएंगे और प्लांट के अंदर ताकत रहेगी ताकि वो बीच में खड़ा रहे और अपने ऊपर जितने भी उसने पत्ते वगैरह लगाए हुए हैं, जितने भी फ्रूट्स लगाए हुए हैं, उन्हें दोबारा वैसे ही उसी हालत में रख सके। अब ये बात तो हो गई क्लियर कि भाई ये हो गया। वाटर के बारे में मैंने आपको पहले ही बताया था। देखो वाटर जो होता है वो दो तरीके से एक्सक्रीट होता है, जिसको बोलते हैं ट्रांसपायरेशन, पानी का निकलना प्लांट में से। एक का नाम होता है वेपर्स, वेपर्स की फॉर्म में निकलना, और एक होता है गटेशन। आपको पता हो, क्या पता आप भूल गए हो तो दोबारा आपको दिखा देता हूँ। दो टाइप के प्लांट होते हैं। एक प्लांट होता है जो टेरेस्ट्रियल प्लांट होता है, जो कि हमारे एनवायरनमेंट में हमें हर जगह पे दिख रहा होता है, वो होता है एक टेरेस्ट्रियल प्लांट। और एक ऐसे प्लांट्स होते हैं जो कि रहते हैं रेनफॉल वाली जगहों पर, जहाँ पे बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं। फॉर एग्जांपल अमेज़न एक जंगल है बड़ा, वहाँ पे हर वक्त बारिश हो रही होती है। तो वहाँ के जो प्लांट्स होते हैं उनका जो प्रोसेस होता है ना पानी को एक्सक्रीट करने का या ट्रांसपायरेशन का जो उनका प्रोसेस होता है उसको बोलते हैं प्रोसेस को गटेशन।
वो किसकी मदद से किए करते हैं अपने आप में से पानी कैसे निकालते हैं? वो निकालते हैं with the help of hydathodes. देखो इनके जितने भी ये जो किनारे हैं ना, यहाँ पे हाइडाथॉट्स लगे हुए होते हैं जो कि स्पेशल उन प्लांट्स में लगे हुए होते हैं, यानी कि समझ लो बड़े उनके सुराख होते हैं जहाँ से पानी एक्सक्रीट होता है। और ये है एक नॉर्मल जिसको कहते हैं स्टोमेटा, हर पत्ते पे लगा हुआ होता है। ये भी ट्रांसपायरेशन करवाता है पानी की, जो कि गैस की फॉर्म में करवाता है, जिसको हम वेपर्स भी कहते हैं। बिल्कुल आके बिल्कुल जैसे भाप की नज़र में या फिर हल्की फुल्की सी आके पत्ते पे आ जाना पानी, इसको बोलते हैं स्टोमेटा के ज़रिए। और इस चक्कर को बोलते हैं वेपर्स की फॉर्म। और जो गटेशन है वो भी मैं दिखा देता हूँ। और ये है गटेशन की फॉर्म। देखो प्लांट जिस इन्वायरमेंट में रहता है ना, वहाँ का सेटअप ही अलग वो अपने तरीके से बना के रखता है कि भाई अगर वो खुश्क वाली जगह पे रह रहा है, टेरेस्ट्रियल जगह पे रह रहा है, तो वो क्या करेगा कि उसके पास स्टोमेटा होंगे नॉर्मल और वो पानी को हल्का फुल्का एक्सक्रीट कर देंगे। और जिनके पास बहुत ज़्यादा रेनफॉल वाली जगहों पे रहते हैं, जिनके पास पानी की कमी होती नहीं है, मज़े ही मज़े, तो उन्हें निकालने के लिए भी ज़्यादा पानी रिक्वायर्ड होता है, यानी कि वो ज़्यादा पानी निकालते हैं। और वो जिस चीज़ से निकालते हैं उसको बोलते हैं हाइडाथॉट्स, और इस प्रोसेस को कहा जाता है गटेशन। सिंपल, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझना था, कॉन्सेप्ट समझ गए कि भाई कैसे होता है। अब इसको हम पढ़ते हैं ताकि और भी बात डीपली समझ आना शुरू हो जाए। जो चीज़ें प्लांट जो एक्सक्रीट करता है वो उनमें से वाटर होती है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ऑक्सीजन होती है और आयंस होते हैं। सबसे पहले आयंस के बारे में देख लेते हैं। देखो आयंस जो होते हैं उन्हें ट्रांसफ़र कर दिया जाता है इन डेड सेल्स। कौन से सेल्स में किया जाता है? एक होता है हार्टवुड जो कि जाइलम की लकड़ी के सेल्स होते हैं, और बर्क जो कि आउटर लेयर ऑफ प्लांट्स हैं। इन दोनों में जब इन दोनों के सेल जब मर जाते हैं तो उन आयंस को इनमें ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, इनमें डाल दिया जाता है ताकि ये जो डेड सेल हैं ये दोबारा से ठीक हो जाए। आगे जो था वाटर का जो फॉर्म था, वाटर का फॉर्म ये था कि भाई ट्रांसपायरेशन होती है नॉर्मल प्लांट्स के अंदर with the help of through stomata, ठीक है। नॉर्मल जो प्लांट्स होते हैं जो कि टेरेस्ट्रियल होते हैं, जो कि बाहर वाले प्लांट्स होते हैं जो कि ज़्यादा पानी वाली जगहों पर रहते हैं, उनके पास जहाँ से वो जो एक्सक्रीट करते हैं उनको बोलते हैं हाइडाथॉट्स। आपको पता है, मैंने भी बताया था क्या होता है। ख़ास जगहें होती हैं प्लांट के, के पत्ते के किनारे, उनमें लगे हुए होते हैं हाइडाथॉट्स। उसमें से कतरों की सूरत में, ड्रॉप्स की सूरत में निकलते हैं, उनमें से ट्रांसपायरेशन होती है और इस प्रोसेस को बोलते हैं गटेशन। ये सारा चक्कर समझ आ गया। नीचे क्या लिखा हुआ है कि ग्रीन प्लांट्स जो होते हैं, ये भी मैंने अभी आपको बताया था।
लाइट में, लाइट की मदद से ये लोग रिलीज़ करते हैं ऑक्सीजन, जिसको बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। और रात की, रात में जो ये करते हैं वो करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, जिसको बोलते हैं रेस्पिरेशन। ये था ये सारा टॉपिक एंड आई होप आपको समझ आया होगा और पसंद भी आया होगा। और अगर पसंद आया तो फिर शेयर करना, सब्सक्राइब कर देना। बोलना बार बार अच्छा नहीं लगता मुझे, अगर अच्छा लगता है तो कर देना, नहीं लगता तो छोड़ देना, ठीक है, बस इसमें और कोई नहीं है। तो मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।